Hello everyone, welcome back to my channel plus Study IQ। दोस्तों आज से एक न्यू सब्जेक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है Cytopathology. तो आज इस लेक्चर में दोस्तों Cytopathology का इंट्रोडक्शन ही पार्ट देखेंगे, यानी Cytopathology किसे कहते हैं और इसमें कौन-कौन सी टेक्निक यूज की जाती हैं और कौन-कौन सी स्टेनिंग यूज की जाती हैं, ये सारी डिटेल्स आज इस लेक्चर में अपन देखेंगे। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो Cytopathology या Cytology आपने टू वर्ड ये सुने होंगे। सबसे पहले कौन सा दोस्तों, Cytology सुना होगा और दूसरा सुना होगा Cytopathology. तो सबसे पहले इनको समझते हैं, Cytology किसे कहा जाता है और Cytopathology किसे कहा जाता है। तो Cytology मीन्स दोस्तों study of cells called cytology, यानी जिस ब्रांच में सेल्स की स्टडी की जाती है उसको क्या कहा जाता है दोस्तों, Cytology कहा जाता है। Cytology में कौन सी सेल्स की स्टडी की जाती है दोस्तों, नॉर्मल सेल्स। कोई भी जो नॉर्मल सेल्स रहेंगी उनकी स्टडी किस ब्रांच में की जाती है, Cytology के जो ब्रांच होती है उसमें की जाती है, यानी study of normal cells called cytology. अब यहाँ पे एक वर्ड आ गया दोस्तों सेल्स। तो सेल्स क्या होती है, सेल्स लाइफ की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होती है, यानी जीवन की सबसे छोटी इकाई होती है दोस्तों, वो कौन सी होती है, वो होती है सेल होती है। तो सेल से मिलकर यहाँ पे क्या बनता है दोस्तों, सबसे छोटी इकाई कौन सी है लाइफ की, सेल से। अब सेल से मिलकर क्या बनता है, तो सेल से मिलकर बनता है दोस्तों टिश्यू, यानी ग्रुप ऑफ सेल्स को क्या कहा जाता है दोस्तों, टिश्यू कहा जाता है। और टिश्यू से फिर मिलकर क्या बनता है दोस्तों, टिश्यू से मिलकर बनेगा आपका ऑर्गन, फिर ऑर्गन से मिलकर बनेगा आपका ऑर्गन सिस्टम, और फिर ऑर्गन सिस्टम से मिलकर बनेगा दोस्तों बॉडी। लास्ट में क्या बनेगा, बॉडी बन जाएगी।
तो ये आपको क्लियर हो गया होगा सेल्स किसे कहते हैं। तो सेल होती है लाइफ की स्ट्रक्चर एंड फंक्शन यूनिट होती है जो सबसे छोटी होती है दोस्तों। उस ग्रुप ऑफ सेल्स को टिश्यू कहते हैं और टिश्यू से मिलकर ऑर्गन बनता है, फिर ऑर्गन सिस्टम बनता है, फिर ऑर्गन सिस्टम के बाद बॉडी बनती है। तो ये क्लियर हो गया। तो यहाँ पे cytology किसे कहते हैं दोस्तों? Study of cell called cytology, यानी जहाँ पे, अ, सेल्स की स्टडी की, की जाती है उसको क्या कहा जाता है? cytology कहा जाता है। अब समझते हैं दोस्तों cytopathology। तो cytopathology क्या है दोस्तों? Cytopathology is a branch of pathology. ये क्या है दोस्तों? Cytopathology एक pathology की ब्रांच है that studies and diagnose disease on cellular level. तो इसमें क्या किया जाता है दोस्तों? अ, सेल्स सेलुलर लेवल पे, यानी सेल्स के लेवल पर, अ, डिसीज की स्टडी, यानी डिसीज को अपन पता करने के लिए जो जिस ब्रांच में अपन अध्ययन करते, करते हैं सेल्स का, उसको क्या कहा जाता है? Cytopathology कहा जाता है। तो यहाँ पे cytopathology is a branch pathology that studies and diagnose disease on cellular level. यहाँ पे सेलुलर लेवल पर कोई भी जो डिसीज की अपन पता करने के लिए जिस ब्रांच में अपन स्टडी करते हैं उस ब्रांच को क्या कहते हैं दोस्तों? Cytopathology कहते हैं। तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। तो फिर यहाँ पे जो cytopathology है दोस्तों या cytology है, इसको सबसे पहले फाउंडेड किसने किया था? तो इसको फाउंडेड किया था दोस्तों जॉर्ज निकोलस पेपेनिकोलाई ने 1928 ईस्वी में, यानी 1928 ईस्वी में दोस्तों, दोस्तों जॉर्ज निकोलस पेपेनिकोलाई ने cytopathology ब्रांच को फाउंडेड किया था। यहाँ पे आगे देखते हैं, उन्होंने ही दोस्तों cytology is a divided three branches. अब जो पेपेनिकोलाई थे उन्होंने cytology को थ्री ब्रांचेस में क्या डिवाइड किया। अब कौन-कौन सी ब्रांचेस में डिवाइड किया cytology को दोस्तों? तो इन्होंने सबसे यहाँ पे एक्सफोलेटिव cytology, सेकंड है इंटरवेंशनल cytology और थर्ड है इम्प्रिंट cytology. अब यहाँ पे दोस्तों पेपेनिकोलाई ने cytology को तीन ब्रांच में डिवाइड कर दिया। कौन-कौन सी? एक्सफोलेटिव cytology, इंटरवेंशनल cytology और इम्प्रिंट cytology. तो यहाँ पे इन ब्रांचेस का डिटेल्स में स्टडी करेंगे। तो चलो देखते हैं अब एक्सफोलिएटिव cytology क्या है। यहाँ पे cytology समझ लिया आपने, cytopathology समझ लिया, उसको तीन ब्रांच में डिवाइड कर दिया, एक्सफोलिएटिव cytology, इंटरवेंशनल cytology और इनप्रिंट cytology. अब तो एक्सफोलिएटिव cytology क्या है दोस्तों? एक्सफोलिएटिव cytology है study of set down cell of body surface, यानी जो बॉडी सरफेस रहेगी उस पर जो सेट डाउन सेल रहेंगी उनकी स्टडी किसके अंतर्गत की जाती है? एक्सफोलिएटिव cytology के अंतर्गत की जाती है दोस्तों। एक्सफोलिएटिव cytology मीन्स क्या है दोस्तों? Study of set down cell of body surface, यानी जो बॉडी बॉडी की सरफेस पे जो सेल सेटल डाउन होंगी उनकी स्टडी दोस्तों किसमें करते हैं? एक्सफोलिएटिव cytology के अंतर्गत करते हैं। तो उसका एग्जाम्पल है दोस्तों जो बॉडी कैविटी एंड फ्लूइड्स, जो बॉडी फ्लूइड रहते हैं दोस्तों, body cavity and body fluids में जो सेट डाउन सेल रहेंगी उनकी स्टडी एक्सफोलिएटिव cytology के अंतर्गत की जाती हैं। तो यहाँ पे डिटेल्स में देखते हैं जो एक्सफोलिएटिव cytology को भी दोस्तों टू ब्रांच में डिवाइड किया गया, फिर spontaneous exfoliation and mechanical exfoliation. क्या दोस्तों इसमें भी एक्सफोलिएटिव cytology को भी टू क्लास में यहाँ पे डिवाइड कर दिया, स्पॉन्टेनियस एक्सफोलिएशन और मैकेनिकल एक्सफोलिएशन। अब स्पॉन्टेनियस एक्सफोलिएशन क्या है, मैकेनिकल एक्सफोलिएशन क्या है? तो स्पॉन्ट स्पॉन्टेनियस मीन्स क्या होगा दोस्तों, जो स्पॉन्ट सेट सेल फ्रॉम सरफेस, यानी जो भी सरफेस बॉडी सरफेस पे स्पॉन्ट, यानी जिनको आचा, आसानी से जो कलेक्ट की जा सकें, यानी जिनमें कोई भी आपको फोर्स अप्लाई ना करना पड़े, वैसी सेल्स, यानी spont cell set cell from surface, यानी कोई भी फोर्स बिना फोर्स अप्लाई किए आपको जो सेल्स एक्सक्रेट होगा यानी प्राप्त होती हैं उनको क्या किस कैटेगरी में स्टडी की जाती है दोस्तों, उसको की जाती है स्पॉन्ट स्पॉन्टेनियस एक्सफोलिएशन में।
तो यानी जिनमें कोई आपको फोर्स अप्लाई नहीं करना पड़ेगा, तो ये बिना फोर्स के आपको ये प्राप्त हो जाएंगे। तो आपको कैसे प्राप्त होंगी ये स्पॉन्टेनियस एक्सफोलिएशन? तो ये होंगी जो सेल्स होंगी दोस्तों, जो प्लूरल फ्लूइड होगा, पेरिकार्डियल फ्लूइड होगा, पेरिटोनियल फ्लूइड और साइनोवियल। यानी एग्जाम्पल आपको बिना फोर्स अप्लाई किए जो आपको स्पॉन्ट यानी सेल्स सेट डाउन सेल्स मिल रही हैं बॉडी सरफेस से, वो स्पॉन्टेनियस एक्सफोलिएशन के अंतर्गत स्टडी करते हैं उनकी। तो spont set cells from surface, body surface पे, तो जो एग्जाम्पल हो गया pleural fluid, pericardial fluid, peritoneal fluid, ये साइनोवियल फ्लूइड, ये फ्लूइड्स में क्या जो सेल्स रहेंगी वो सेट डाउन हो जाएंगी या इनमें डिफ्यूज हो जाएंगी। इन फ्लूइड्स में क्या हो जाएंगी दोस्तों, डिफ्यूज हो जाएंगी, जिनकी स्टडी अपन करते हैं। तो ये तो यहाँ पे स्पॉन्टेनियस यानी बिना फोर्स अप्लाई किए आपको ये सेट जो स्पॉन्ट सेट सेल प्राप्त हो रही है। सेकेंड है अपना मैकेनिकली एक्सफोलिएशन, यानी जिसमें फोर्स अप्लाई करना हो, सेल स्क्रैपेड फ्रॉम सरफेस, यानी वो सेल्स जिसमें फोर्सफुली आपको कुछ फोर्स यानी अप्लाई करना होगा, बिना फोर्स के ये आपको प्राप्त नहीं होगी। जैसे सेल स्क्रैपेड फ्रॉम सरफेस, जो आपकी बॉडी सरफेस यानी रहेगी उसको स्क्रैप्ड करना पड़ेगा, यानी उस पर फोर्स अपन को स्क्रैप करके जो अपन को मटेरियल मिलेगा जिसमें सेल्स प्राप्त होंगी उनको क्या मैकेनिकल एक्सफोलिएशन कहते हैं, यानी सेल्स स्क्रैप्ड फ्रॉम सरफेस। तो आपका एग्जाम्पल होगा जो सर्विक्स स्क्रैपिंग, सर्विक्स से आप कोई कलेक्शन करोगे तो स्क्रैपिंग करके करोगे, वहीं आप करो जो बकल कैविटी होती है यानी माउथ, उसमें स्क्रैपिंग करके जो अपन सैंपल कलेक्ट करते हैं उसको क्या बोलते हैं दोस्तों, मैकेनिकल एक्सफोलिएशन बोलते हैं। यानी अपन उसमें फोर्स अप्लाई कर रहे हैं और ये तो बिना फोर्स यानी विदाउट फोर्स के आपको जो सेल्स रहेंगी वो डिफ्यूज किस में हो रही हैं, फ्लूइड्स में डिफ्यूज हो जाती हैं, जो आप फ्लूइड कलेक्ट कर सकते हैं और उससे साइटोलॉजी के अंतर्गत इस, उसकी डायग्नोस करते हैं सेल्स के द्वारा। तो यहाँ पे ये तो आपको क्लियर हो गया। सबसे पहले आप जो साइटोलॉजी है उसको थ्री ब्रांचेस में कैटेगराइज किया गया, डिवाइड किया गया। सबसे पहले एक्सफोलिएटिव साइटोलॉजी, सेकंड है इंटरवेंशनल साइटोलॉजी और थर्ड है इम्प्रिंट साइटोलॉजी। तो एक्सफोलिएटिव साइटोलॉजी यानी सेट डाउन सेल्स की स्टडी आप करेंगे उसको एक्सफोलिएटिव साइटोलॉजी कहा जाता है। तो एक्सफोलिएटिव साइटोलॉजी को भी यहाँ पे टू ब्रांचेस में डिवाइड कर दिया गया, स्पॉन्टेनियस एक्सफोलिएशन और मैकेनिकल एक्सफोलिएट एक्सफोलिएशन। यहाँ तक क्लियर हो गया दोस्तों। अब नेक्स्ट जो है एक्सफोलिएटिव cytology में आप सैंपल कलेक्ट कैसे करते हैं, तो सबसे पहले आपके पास क्या होना चाहिए दोस्तों, स्लाइड होना चाहिए, स्लाइड ग्रीस फ्री, जिसमें ग्रीस एंड ऑयल फ्री होने चाहिए। तो आप जो स्क्रैप करेंगे यानी जो एक्सफोलिएशन, आपको यहाँ पे दो ब्रांच समझाई गई, एक एक कौन सी समझाई गई यहाँ पे फिर से देखते हैं, स्पॉन्टेनियस एक्सफोलिएशन और मैकेनिकल एक्सफोलिएशन। तो यहाँ पे दो एक्सफोलिएटिव cytology में जो मैकेनिकल एक्सफोलिएशन कैसे अपन सैंपल प्रिपेयर करते हैं, यानी स्लाइड स्मीयर कैसे प्रिपेयर करते हैं, ये टेक्निक आपको समझे। आपके पास स्लाइड होने चाहिए, slide grease and oil free होने चाहिए। इसके बाद जो बकल कैविटी है यानी माउथ से स्क्रैपिंग, ये स्वैब के द्वारा स्क्रैपिंग करके स्लाइड के अपर यहाँ पे उसके जो सेल्स एक्सक्रेट होंगे उसका जो मटेरियल एक्सक्रेट होगा स्क्रैपिंग के द्वारा वो स्लाइड के अपर यहाँ पे करेंगे, लेंगे और उससे टू स्लाइड से अपन क्या दोस्तों उसका प्रिपेयर कर लेंगे, यानी उसी से अपन प्रिपेयर कर लेंगे और उसको फिक्सेटिव के द्वारा, ये फिक्सेटिव स्प्रे है दोस्तों, इससे अपन स्प्रे करके उसको क्या फिक्स कर लेंगे। तो ये आपको स्क्रैपिंग कैसे करते हैं ये डिटेल्स आप एक्सफोलिएटिव cytology के अंतर्गत आता है। भाई अब स्पॉन्टेनियस एक्सफोलिएशन के बारे में जो फ्लूइड्स की डिटेल्स देखी थी, यानी जो cytology में कौन कौन से मोस्टली फ्लूइड यूज किए जाते हैं उनको भी अपन आज डिटेल्स में देखेंगे। सबसे पहले जो फ्लूइड यूज किया जाता है, फ्लूइड ऑफ cytology की बात करें तो pleural fluid, pericardial fluid, peritoneal fluid, synovial fluid और बाल ऑफ cytology, ये सारे फ्लूइड्स के नाम cytology में आपने सुने होंगे या पढ़े होंगे। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों जो प्लूरल फ्लूइड कहाँ से एक्सक्रेट किया जाता है, यानी कहाँ से आपको प्राप्त किया जाता है, इसका सैंपल कहाँ से कलेक्ट किया जाता है, ये देखते हैं। तो ये ये सारी डिटेल्स अपन किस में देख रहे हैं दोस्तों, स्पॉन्टेनियस एक्सफोलिएशन में, यानी जो आ, किसकी ब्रांच है दोस्तों इसमें एक्सफोलिएटिव cytology की ये टू कैटेगरी थी, तो फर्स्ट ये कैटेगरी है, तो इसमें फ्लूइड ऑफ cytology कह सकते हैं इसको। यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं जो आपका प्लूरल फ्लूइड। अब प्लूरल फ्लूइड कहाँ से एक्सक्रीट किया जाता है दोस्तों, तो प्लूरल फ्लूइड जो अपना लंग्स रहता है, क्या दोस्तों यहाँ पे लंग्स रहता है, उसकी प्लूरल कैविटी में क्या जो प्लूरल कैविटी होती है उसमें फ्लूइड, यहाँ पे जो लंग्स के चारों ओर जो सेपरेट करेगा लंग्स को, एक प्रोटेक्शन प्रदान करता है, प्रोटेक्शन देता है, वो फ्लूइड को क्या प्लूरल फ्लूइड कहते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे आपके लंग्स की जो प्लूरल कैविटी से जो ये कौन करेगा दोस्तों, फिजिशियन, फिजिशियन के द्वारा ये अपन सैंपल कलेक्ट यानी फ्लूइड के द्वारा स्मीयर प्रिपेयर करेंगे। तो सैंपल कहाँ से कलेक्ट किया जाएगा प्लूरल कैविटी का? तो आपके लंग्स रहेगा। लंग्स से जो लंग्स में आपके प्लूरल कैविटी क्या दोस्तों ये सराउंडेड क्या है, सबसे आ, आप समझते हैं ऐसे जो लंग्स को क्या कौन सी मेम्ब्रेन कवर करती है दोस्तों, प्लूरल मेम्ब्रेन कवर करती है। वो प्लूरल मेम्ब्रेन में क्या होता है दोस्तों, प्लूरल मेम्ब्रेन के साइड में एक प्लूरल कैविटी होती है। ये प्लूरल मेम्ब्रेन है, उसमें क्या है दोस्तों लगी हुई प्लूरल एक कैविटी है, उसमें जो फ्लूइड प्रेजेंट होता है यानी जिसको कहते हैं प्लूरल फ्लूइड। तो ये लंग्स से एक्सरेट करके एक्सक्रेट किया जाता है दोस्तों प्लूरल फ्लूइड, जो समझ में आ गया होगा। अब ये क्यों किया जाता है, तो लंग्स से जो जैसे कि ट्यूबरकुलोसिस या फिर ए, कोई कैंसरस सेल्स, जो सेल्स में क्या होता है दोस्तों, जो कैंसरस बहुत सारी जो कैंसरस सेल्स होती हैं वो इन फ्लूइड में क्या डिफ्यूज हो जाती हैं। अब जैसे भी कोई कैंसर या ट्यूमर्स रहेगा, ट्यूमर सेल्स या फिर कैंसर सेल्स की स्टडी अपन इसलिए करते हैं क्योंकि जहाँ भी अभी जिस इस ऑर्गन में अगर कोई, ये क्या है एक ऑर्गन लंग्स क्या है दोस्तों ऑर्गन है, तो इस ऑर्गन को अगर कोई आ, कैंसर कैंसर सेल्स क्या दोस्तों यहाँ पर देखते हैं, कैंसर सेल्स या ट्यूमर सेल्स, यहाँ पे ट्यूमर या कैंसर का इन्फेक्शन होगा तो कैंसर सेल्स या ट्यूमर सेल्स कहाँ पे डिफ्यूज हो जाएंगी, इस फ्लूइड में। ये फ्लू जो कैविटी है दोस्तों इसमें फ्लूइड है, प्लूरल फ्लूइड, इस फ्लूइड में क्या डिफ्यूज हो जाएंगी। या टॉवर ट्यूबरकुलोसिस का जो इन्फेक्शन रहेगा तो इन्फेक्टेड जो सेल्स रहेंगी, ट्यूबरकुलोसिस से इन्फेक्टेड हो या फिर कोई ट्यूमर से इन्फेक्टेड हो या फिर कोई भी कैंसर से इन्फेक्टेड जो सेल्स रहेंगी वो सेल्स क्या इसमें इस फ्लूइड में डिफ्यूज हो जाती हैं। तो उन सेल्स को अपन इस फ्लूइड के द्वारा एक्सरेट करके, फ्लूइड को एक्सरेट करके इन सेल्स की स्टडी की जाती है। जो ऐसे थर्टी टाइप्स की सेल्स होती हैं दोस्तों, कैंसरस सेल्स होती हैं बॉडी में, जिनकी अपन स्टडी करते हैं जो फ्लूइड में क्या डिफ्यूज हो जाती हैं। तो आप समझ गए होंगे। सबसे अपन लंग्स से जो प्लूरल कैविटी होगी लंग्स की, उससे फ्लूइड को एक्सरेट करेंगे और ये कौन करता है दोस्तों, फिजिशियन ही करेगा।
नेक्स्ट देखते हैं पेरिकार्डियल। फर्स्ट था आपका प्लूरल फ्लूइड, सेकंड है पेरिकार्डियल फ्लूइड। पेरिकार्डियल फ्लूइड दोस्तों इसको अपन कहाँ से एक्सक्रेट करते हैं? तो ये करते हैं हार्ट से। जो हार्ट को हार्ट को कौन सी मेम्ब्रेन कवर्ड करती है दोस्तों? पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन कवर्ड करती है। उसके सराउंड, उसके पास में क्या होती है? एक पेरी पेरिकार्डियल कैविटी होती है। उस पेरिकार्डियल कैविटी में क्या दोस्तों? पेरिकार्डियल फ्लूइड प्रेजेंट होता है। तो ये यहाँ से हार्ट की जो पेरिकार्डियल कैविटी से पेरी जो पेरिकार्डियल फ्लूइड को एक्सक्रेट किया जाता है और सैंपल उसका यूज क्रिएट एंड प्रिपेयर किया जाता है एनालिसिस सेल्स की स्टडी के लिए। तो यहाँ पे भी वही वही है, यहाँ पे हार्ट में जो भी कोई ट्यूमर या फिर कैंसरस सेल्स रहेंगी वो वो हार्ट की जो फ्लूइड रहेगा, पेरिकार्डियल जो फ्लूइड रहेगा दोस्तों, उसमें क्या डिफ्यूज हो जाएंगी कोई भी कैंसर या ट्यूमर सेल्स। तो उनकी इस फ्लूइड को एक्सक्रेट यानी निकाल के हार्ट से और उसकी स्टडी cytology के अंतर्गत की जाती है और ट्यूमर एंड कैंसर सेल्स का पता लगाया जाता है। नेक्स्ट आता है अपना एब्डोमिनल या पेरिकार्डियल फ्लूइड, सॉरी यहाँ पे पेरिटोनियल फ्लूइड दोस्तों, इसको क्या कहते हैं? पेरिटोनियल फ्लूइड या इसे एसाइटिक फ्लूइड भी कहते हैं। क्या दोस्तों एसाइटिक फ्लूइड कहाँ से एक्सक्रेट किया जाता है? तो जो एब्डोमिनल कैविटी रहती है, ये एब्डोमिनल कैविटी से एसाइटिक फ्लूइड को एक्सक्रेट एक्सक्रेट यानी प्राप्त किया जाता है दोस्तों। वहीं ये तो आपका कौन सा सबसे पहला हो गया प्लूरल फ्लूइड जो लंग्स से प्राप्त किया जाता है, लंग्स की जो प्लूरल कैविटी से प्राप्त किया जाता है। वहीं पेरिकार्डियल फ्लूइड जो पेरिकार्डियल कैविटी यानी हार्ट की जो पेरिकार्डियल कैविटी में जो फ्लूइड रहेगा उससे प्राप्त किया जाता है। और थर्ड है अपना एसाइटिक फ्लूइड। तो एसाइटिक फ्लूइड भी जो एब्डोमिनल कैविटी होती है उसमें एब्डोमिनल जो फ्लूइड प्रेजेंट होता है उसको एसाइटिक फ्लूइड कहते हैं और उसको यहाँ पे प्राप्त किया जाता है। अब फोर्थ आता है दोस्तों आपका साइनोवियल फ्लूइड। तो साइनोवियल फ्लूइड कहाँ से एक्सक्रीट किया जाता है दोस्तों? तो ये ये साइनोवियल जो आपका जॉइंट रहेगा नी का, जो नी का जॉइंट रहेगा दोस्तों, उसमें एक कैविटी एक कैविटी प्रेजेंट होती है जिसे साइनोवियल कैविटी कहते हैं। उस साइनोवियल कैविटी में दोस्तों साइनोवियल फ्लूइड प्रेजेंट होता है। तो आपका साइनोवियल फ्लूइड कहाँ से प्राप्त किया जाता है? नी की साइनोवियल कैविटी से प्राप्त किया जाता है।
फोर्थ आता है दोस्तों बाल ऑफ cytology भी आता है एक, बाल ऑफ cytology. तो ये बाल ऑफ cytology क्या है दोस्तों? ब्रोंक्यूलर एब्यूलर जो लैबेज रहता है, इसका फुल फॉर्म क्या है दोस्तों बाल ऑफ cytology का? तो ब्रोंक्यूलर एब्यूलर लैबेज इसका फुल फॉर्म है। और ये आपकी लंग्स की जो एल्बुलाई रहती है, और ये कहाँ से किससे जो ब्रोंकोस्कोप रहता है एक, उससे एक्सक्रेट करते हैं। एक ब्रोंकोस्कोप की हेल्प से आप जो आपके यहाँ से नौ से नौ नसल कैविटी से यहाँ से वो ब्रोंकोस्कोप को एंटर कराया जाता है और आपकी जो एल्बुलाई रहती है, जो लंग्स में लास्ट यूनिट रहती है एल्बुलाई, उनसे ये ब्रोंकोस्कोप को एंटर कराकर बाल ऑफ cytology बाल को प्राप्त किया जाता है। तो ये फ्लूइड जो आपने देखे दोस्तों, मोस्टली फ्लूइड ऑफ साइटो यानी जो cytology के अंतर्गत ये चार से पांच ऐसे फ्लूइड हैं जो मोस्टली यूज किए जाते हैं। तो प्लूरल फ्लूइड हो गया, पेरिकार्डियल फ्लूइड हो गया, पेरिटोनियल फ्लूइड हो गया, साइनोवियल फ्लूइड हो गया और बाल ऑफ cytology भी हो गया। ये कहाँ कहाँ से एक्सक्रेट किए जाते हैं, निकाले जाते हैं, ये भी आपको यहाँ पे डिटेल्स में बताया गया है। अब आप सेकंड, सबसे पहले cytology को तीन ब्रांच में डिवाइड किया गया था, एक्सपोजिटिव cytology और सेकंड था इंटरवेंशनल cytology. तो फर्स्ट आपने समझ लिया, अब सेकंड समझते हैं दोस्तों इंटरवेंशनल cytology. क्या दोस्तों इंटरवेंशनल cytology किसे कहा, कहा जाता है? तो जो Pathologist होते हैं, इंटरवेंशनल का मीन्स क्या है? जो Pathologist और clinician, clinician intervenes body for sample collection, यानी Pathologist और क्लिनिशियन की हेल्प दो, दोनों के इंटरवेंस यानी संयुक्त रूप से जो बॉडी फॉर सैंपल कलेक्शन किया जाता है, यानी उनके द्वारा जो कलेक्शन किया जाता है, Pathologist और क्लिनिशियन दोनों मिलकर जो कलेक्शन करते हैं वो इंटरवेंशनल, उस ब्रांच को क्या कहा जाता है दोस्तों? इंटरवेंशनल cytology कहा जाता है। तो अब इंटरवेंशनल में तो कौन का इंटरवेंस, Pathologist और क्लिनिशियन इंटरवेंस होंगे दोनों, और बॉडी फॉर सैंपल कलेक्ट करेंगे, यानी बॉडी से सैंपल को कलेक्ट करते हैं। तो इस ब्रांच को क्या कहा जाता है दोस्तों? इंटरवेंशनल cytology कहा जाता है। तो interventional cytology divided two branches. अब जो इंटरवेंशनल cytology होगी दोस्तों उसको भी टू ब्रांच में डिवाइड किया गया। तो कौन कौन सी ब्रांच में डिवाइड किए गए दोस्तों? First FNAC। FNAC का फुल फॉर्म यहाँ पे है दोस्तों फाइन नीडल एस्पिरेशन। क्या दोस्तों? Fine needle aspiration of cytology, इसका फुल फॉर्म हो गया। और एफएनएससी को भी टू क्लास में डिवाइड किया, यानी टू ब्रांचेस में डिवाइड किया गया। फर्स्ट है एफएनएससी विथ एस्पिरेशन, क्या है दोस्तों? एफएनएससी विथ एस्पिरेशन, और सेकंड है एफएनएससी विदाउट एस्पिरेशन। तो एफएनएससी विथ एस्पिरेशन क्या होता है और एफएनएससी विदाउट एस्पिरेशन क्या होता है, ये भी डिटेल्स में समझेंगे cytology के अंतर्गत। और सेकंड इंटरवेंशनल जो cytology, इसको टू ब्रांच में डिवाइड किया गया। सबसे पहले एफएनएससी और सेकंड है सेडिमेंट ऑफ cytology. क्या दोस्तों, जो इंटरवेंशनल cytology है उसको भी टू ब्रांच में डिवाइड किया गया है, एफएनएससी और सेडिमेंट cytology. तो एफएनएससी यानी fine needle aspiration of cytology और सेडिमेंट cytology. और एफएनएससी को भी फिर टू ब्रांच में डिवाइड किया गया है, एफएनएससी विथ एस्पिरेशन और एफएनएससी विदाउट एस्पिरेशन। तो यहाँ पे देखते हैं एफएनएससी, एफएनएससी का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? Fine needle aspiration in cytology. तो फाइन नीडल, तो एफएनएससी में क्या क्या रिक्वायरमेंट रहती है दोस्तों? फाइन नीडल में क्या क्या करते हैं? तो आपको जो नीडल के द्वारा नीडल को एंटर करा के जो एस्पिरेट सेल को एस्पिरेट किया जाता है, यानी प्राप्त किया जाता है सेलुलर मटेरियल को, उसको क्या कहते हैं दोस्तों? एफएनएससी कहते हैं। तो उसमें आपको रिक्वायरमेंट रहेगी नीडल जो 22 से लेके 27 गेज की हो सकती है, और सेल्स को क्या करेंगे दोस्तों? एस्पिरेट करेंगे बाय क्या? निगेटिव सक्शन, यानी वैक्यूम क्रिएट करके जो एफएनएससी की जाएगी दोस्तों, वैक्यूम क्रिएट करके यानी निगेटिव प्रेस, निगेटिव क्या उसमें प्रेशर अप्लाई किया जाएगा। तो एफएनएससी क्या है दोस्तों? Fine needle aspiration in cytology, इसका फुल फॉर्म हो गया। तो इसमें नीडल के द्वारा क्या, नीडल के द्वारा सेल्स को एस्पिरेट कर बाय कैसे, निगेटिव सक्शन के द्वारा जो सेल्स को एस्पिरेट किया जाएगा उसको क्या कहते हैं? एफएनएससी कहते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे सेडिमेंट सेकेंड फर्स्ट हो गया आपका एफएनएससी, सेकेंड हो गया क्या दोस्तों? सेडिमेंट cytology. अब ये सेडिमेंट cytology क्या है दोस्तों? तो ये न्यू टेक्निक, क्या एक न्यू टेक्निक है दोस्तों, called sediment cytology, involve the study of smear prepare from sediment of the biopsy specimen fixative. जो बायोप्सी रहेंगी फिक्सेटिव में फिक्स रहेंगी, उन बायोप्सी फिक्स बायोप्सी का यूज करके दोस्तों जो स्मीयर प्रिपेयर किया जाएगा उसको सेडिमेंट cytology के अंतर्गत रखा गया है। तो, तो थर्ड आ गया आपका इम्प्रिंट cytology. अब फर्स्ट था जो cytology को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया था, एक्सफोलिएटिव cytology और आपका इंटरवेंशनल cytology और थर्ड है इम्प्रिंट cytology. तो जो इम्प्रिंट cytology किसे कहते हैं दोस्तों, जो imprint imprint cytology means touch, जो टिश्यू रहेगा आपका टचेस ग्लास स्लाइड, यानी टिश्यू को ग्लाइड जो ग्लास स्लाइड से टच करके cells are imprint on slide, यानी उस स्लाइड पर सेल्स को इम्प्रिंट करके मोस्ट इम्प्रिंट करके जो स्मीयर प्रिपेयर किया जाएगा उसको क्या कहा जाता है, इम्प्रिंट cytology का। मोस्ट यूज लिम्फ नोड रहते हैं, लिम्फ नोड की जो बायोप्सी रहती है इसमें यूज की जाती है इम्प्रिंट cytology. तो यहाँ पे इसको डिटेल्स में देखते हैं, इम्प्रिंट cytology किसे कहा जाता है दोस्तों। इम्प्रिंट जो टिश्यू रहेगा आपका, the imprint cytology smear is prepared by touching the slide with surface of the biopsy in several areas. जो आपके पास एक स्लाइड रहेगी उस पर आप टिश्यू को यहाँ पे उसका टच बार बार, ये टचिंग एरिया है, यहाँ पे टच करके इम्प्रिंट करेंगे, उसका इम्प्रिंट करके उस जो स्मीयर प्रिपेयर करेंगे वो किस में आता है, इम्प्रिंट cytology के अंतर्गत आता है दोस्तों। और ये लिम्फ नोड रहती हैं उसकी जो लिम्फ नोड बायोप्सी में इसका यूज किया जाता है मोस्टली। तो इम्प्रिंट cytology क्या है दोस्तों, ये आपको समझ में, आपके पास जो फिक्स फिक्सेटिव जो बायोप्सी आएगी उस बायोप्सी का आपको स्लाइड पे स्लाइड पे क्या दोस्तों इम्प्रिंट इम्प्रिंट स्मीयर प्रिपेयर करना पड़ेगा। जो टिश्यू टिश्यू को ग्लास स्लाइड पर टच करके यहाँ पे स्मीयर प्रिपेयर करेंगे वो इम्प्रिंट cytology के अंतर्गत आएगा। यहाँ पे ये तो क्लियर हो गया। अब ये FNAC में जो इंस्ट्रूमेंट यूज होते हैं वो कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं तो ये भी देखते हैं। तो सबसे पहले आपको जो इंस्ट्रूमेंट यूज होगा, रिक्वायरमेंट रहेगी, वो कॉटन स्वैप होना चाहिए FNAC के लिए, और ग्लास स्लाइड होना चाहिए, एल्कोहल जार या कपलिंग जार भी कहते हैं इसको, और आपके पास पिस्टल यानी प्लंजर भी, एक प्लंजर रहता है जो किसको कैरी करेगा दोस्तों, सिरिंज, सिरिंज होना चाहिए। 20 एम एल सिरिंज यूज की जाएगी इस प्लंजर में, और नेडल यहाँ पे 22 गेज यूज की जाएगी। और आपके पास एक फोर्सेप होना चाहिए, और एल्कोहल जार 95% इसमें एल्कोहल यूज करेंगे।
ये तो आपको एफएनएसी इंस्ट्रूमेंट यूज हो गए। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आता है एफएनएसी। अब एफएनएसी को भी टू कैटेगरी में डिवाइड किया गया था यहाँ पे, एफएनएसी विथ एस्पिरेशन और एफएनएसी विदाउट एस्पिरेशन। अब FNAC with aspiration means क्या हो गया दोस्तों, जो नीडल के साथ सिरिंज को भी अप्लाई कर, मतलब सिरिंज की हेल्प के द्वारा सिरिंज को भी क्या इसमें यूज किया जाएगा, यानी विथ सिरिंज, विथ सिरिंज जो सेल को नीडल के द्वारा जो सेल सेलुलर कंटेंट को एस्पिरेट करेंगे, एस्पिरेट एस्पिरेशन में एफएनएसी विथ एस्पिरेशन कहते हैं। अब ये से कैसे करते हैं एफएनएसी विथ एस्पिरेशन, तो आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर में दिख रहा है। सबसे पहले जो आपको पैल्पेबल एंड पैल्पेबल जो आपको नॉट पैल्पेबल लीजन्स रहते हैं, पैल्पेबल लीजन से आपको साइट को क्लीन करना पड़ेगा। Site of FNAC should be clean by spirit swab. Spirit swab से पैल्पेबल लीजन्स को आप क्लीन करेंगे। सेकंड, आपको नीडल इज इंट्रोड्यूस, फिर आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, नीडल को इंट्रोड्यूस कराना पड़ेगी उस पैल्पेबल लीजन में in the swelling and is gently moving, क्या दोस्तों, gently moving from similarly and negative suction. तो आपको क्या करेंगे, ऐसे पहले नीडल को एंटर कराना पड़ेगा, इंट्रोड्यूस कराया लीजन्स के अंदर और फिर उसको नेगेटिव यानी वैक्यूम, जो नीडल में वैक्यूम को क्रिएट करना पड़ेगा, नेगेटिव सक्शन देना, also create by withdrawing the piston. Piston की हेल्प से क्या दोस्तों आपको निगेटिव सक्शन क्रिएट करना पड़ेगा, यानी वैक्यूम्स उसमें सिरिंज में क्रिएट करना पड़ेगा। सबसे पहले नीडल को क्या लीजन्स, जो पैल्पेबल लीजन्स रहेगा उसमें इंट्रोड्यूस कराना है, उसके बाद फिर निगेटिव सक्शन देना है। सेकंड, फिर उससे एस्पिरेट करेंगे, सेलुलर मटेरियल को एस्पिरेट करेंगे और फिर क्या करेंगे दोस्तों, स्लाइड पर air is taken in syringe and needle is reached, यानी जो आपके पास प्लंजर में जो कैरी रहेगी सिरिंज को निकाल के, फिर आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, उसमें इसमें स्लाइड से स्मीयर प्रिपेयर करना पड़ेगी और विदाउट ड्राई, इस पे क्या ध्यान देना होगा दोस्तों, बिना ड्राई हुए यानी बिना सूखे हुए आपको फिक्सेटिव जो कपलिंग जार रहेगा उसमें फिक्सेटिव रहेगा उसमें क्या आपको डिप कराना है, यानी तुरंत विदाउट ड्राई हुए स्लाइड को स्मीयर प्रिपेयर करके तुरंत इस फिक्सेटिव जार में एंटर कराना होगा। तो ये तो आपको एफएनएसी विथ एस्पिरेशन यहाँ पे जान लिया। अब देखते हैं सेकंड आपका FNAC without aspiration. FNAC without aspiration किसे कहा जाता है दोस्तों? तो FNAC without aspiration यानी विदाउट सिरिंज की जो FNAC needle, only needle की हेल्प से सेल लीजन से जो सेलुलर मटेरियल को एस्पिरेट किया जाता है उसको क्या कहा जाता है दोस्तों? FNAC without aspiration, यानी इसमें सिरिंज का यूज नहीं होगा। तो यहाँ पे इंट्रोड्यूस बाय जेडेला इन उन्नीस सौ सतासी में इन्होंने FNAC without aspiration को इंट्रोड्यूस कराया था based on observation that a capillary pressure, क्या दोस्तों जो capillary pressure in a fine needle is sufficient to keep the detached cell inside the lumen of the needle, यानी जो लीजन्स रहेगा दोस्तों उससे आपको कैपिलरी प्रेशर, यानी जो कैपिलरी प्रेशर के द्वारा यानी नीडल को इंट्रोड्यूस अंदर लीजन्स के अंदर इंट्रोड्यूस करा के जो सेलुलर मटेरियल को आप एक्सक्रेट करेंगे उससे को क्या कहा जाता है? FNAC without aspiration. यानी इसमें सिरिंज के द्वारा जो FNAC with aspiration था उसमें क्या निगेटिव सक्शन सिरिंज के द्वारा और अप्लाई किया जा रहा था, लेकिन इसमें क्या अप्लाई नहीं किया जा रहा है। FNAC without aspiration में सिर्फ सिंपल आपको नीडल कैरी कैरी करके उस लीजन्स में इंट्रोड्यूस कराना है और फिर आपको मूविंग कराना, ये मूविंग एरिया लेफ्ट राइट जो लीजन्स रहेगा पैल्पेबल लीजन्स नॉन पैल्पेबल आपको फील करके उसी लीजन्स के अंदर इसमें अप एंड डाउन पिन करके इंट्रोड्यूस करा के आपको एस्पिरेट करना होगा और उस एस्पिरेट से दो, दोस्तों स्मीयर को प्रिपेयर, प्रिपेयर करना होगा। तो इस पूरी प्रोसेस को FNAC without aspiration कहा जाता है दोस्तों। तो ये आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अब आप देखते हैं प्रिपरेशन ऑफ साइटोलॉजिकल स्मीयर। तो जो साइटोलॉजिकल स्मीयर होते हैं दोस्तों वो भी क्या टू टाइप्स के होते हैं। अब साइटोलॉजिकल स्मीयर कौन-कौन से टाइप्स के होते हैं? एक होता है ड्राई माउंट स्मीयर और, और सेकंड होता है वेट माउंट स्मीयर। अब ये ड्राई माउंट स्मीयर दोस्तों कहाँ पे यूज किया जाएगा? जो FNAC में ड्राई माउंट स्मीयर तो पेप और HE जो स्टैंडिंग रहेंगी उसमें ड्राउंड, ड्राई माउंट स्मीयर आपको यूज, सॉरी यहाँ पे जो ड्राई माउंट स्मीयर है वो आपको कहाँ पे यूज की जाती है दोस्तों?
रोमोनोवस्की स्टेन में। कहाँ पे दोस्तों? जो रोमोनोवस्की स्टेन होती है उनमें क्या ड्राई माउंट यहाँ पे स्मीयर यूज करेंगे। रोमोनोवस्की स्टेन में भी MGG stain, Giemsa stain, Sod's stain, इनमें क्या दोस्तों ड्राई ड्राई स्मीयर आपको रिक्वायरमेंट रहेगी। भाई सेकंड रहता है आपका बेट माउंट स्मीयर। क्या दोस्तों बेट माउंट यानी विदाउट विदाउट ड्राई हुए आपको फिक्स करना होगा फिक्सेटिव में। तो इसका यूज आप पेप स्टेन और एच एंड पेप स्टेन में आप यूज करते हैं। बेट माउंट स्मीयर यानी विदाउट ड्राई हुए उसको फिक्स करना है, उसको क्या उस स्मीयर को कैसे कहते हैं, बेट माउंट स्मीयर। तो ये आपको साइटोलॉजिकल स्मीयर भी आपको क्लियर हो गया। दो टू टाइप्स के यहाँ पे स्मीयर प्रिपेयर किए जाते हैं, एक ड्राई माउंट स्मीयर और सेकंड रहता है wet mount smear. Dry mount Romanowsky stain जो भी यूज होंगे cytology में उसमें यूज करेंगे, और बेट माउंट आपको करना होगा पेप और एच के स्टेनिंग के लिए। तो यहाँ पे ये आपको प्रिपरेशन cytology जो स्मीयर प्रिपेयर यहाँ पे क्लियर हो गया। एक कपलिंग जार है दोस्तों जिसमें आप फिक्सेटिव रहेगा, नाइन्टी पर नाइन्टी फाइव परसेंट इसका कंसंट्रेशन अल्कोहल एथेनॉल रहेगा। क्या दोस्तों एथेनॉल आप यूज करते हैं। और ये है कपलिंग जार जिसमें आप स्लाइड को फिक्स कर देंगे। फिर आता है आपका साइटोलॉजिकल फिक्सेटिव। तो cytology में कौन-कौन से मोस्टली फिक्सेटिव यूज कर किए जाते हैं, ये सिर्फ इंट्रोडक्शन तौर पर देख रहे हैं, मोस्टली जो कॉमनली यूज किए जाते हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले मोस्टली यूज किया जाता है दोस्तों आइसोप्रोपाइल एल्कोहल। तो आइसोप्रोपाइल एल्कोहल यूज किया जाता है। सेकंड किया जाता है आपका एथेनॉल और थर्ड किया जाता है मेथनॉल। ये थ्री मोस्टली यूज की जाने वाले साइटोलॉजिकल फिक्सेटिव है दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं साइटोलॉजिकल स्टेन। अब साइटोलॉजिकल स्टेन भी यहाँ पे डिवाइड मोस्टली टू टाइप्स, जो स्टेनिंग भी दोस्तों यहाँ पे टू टाइप्स में डिवाइड की गई। फर्स्ट है रोमोनोवस्की स्टेन और सेकंड है Pap stain and H and E stain. तो रोमोनोवस्की में मोस्टली यूज की जाती है एफ जी जी स्टेन में ग्रुनवाल्ड जिम्सा स्टेन जिसका फुल फॉर्म है, और सेकेंड है जिम्सा स्टेन और थर्ड है सोर्स स्टेन। ये मोस्टली साइटोलॉजिकल रोमोनोवस्की स्टेन है दोस्तों। और सेकेंड है Pap stain and H E stain यानी हिमेटॉक्सिलिन एंड यूसिन स्टेन या पेपेनिकोलाई स्टेन मोस्टली cytology में यूज किए जाते हैं। तो आज के लिए तो दोस्तों इतना ही, थैंक यू। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा और हेल्पफुल रहा तो please share and subscribe my channel. Thank you so much.